हमारे संवाददाता अभिषेक पांडे ने स्वास्थ्य मंत्री से एक्सक्लूसिव बातचीत की है। क्या कहना है स्वास्थ्य मंत्री का, वो आपको सुनाते हैं।
एक मई से देश भर में 18 साल से लेकर के 44 साल तक के लोगों के लिए वैक्सीनेशन के विंडो खोल दिए जाएंगे और देश में 18 साल से ऊपर के जितने भी लोग हैं उनके लिए वैक्सीनेशन का कार्यक्रम शुरू कर दिया जाएगा। सभी राज्यों की अपनी अपनी तैयारी है। UTTAR PRADESH सरकार क्या तैयारी कर रहा है, स्वास्थ्य महकमा क्या तैयारी कर रहा है, कितने वैक्सीन अब तक आने हैं, ये हम बात करते हैं स्वास्थ्य मंत्री से। सर, एक मई से सबके लिए है, 18 साल से ऊपर कोई भी वैक्सीन ले सकता है। ये वैक्सीन सर राज्य सरकार उपलब्ध कराएगी या फिर भारत सरकार?
नहीं, ये तो भारत सरकार के द्वारा स्पष्ट कर दिया गया है कि राज्य सरकार अपने संसाधन द्वारा खरीदेगी दोनों कंपनियों से। तो हमने विचार करते हुए अपने दोनों कंपनी को 50-50 लाख का हमने ऑर्डर भी प्लेस कर दिया है और जब वो सप्लाई करेंगे तो हम शुरू करेंगे।
सर, अब दिन कितने बचे हैं? एक तारीख से शुरू होना है, अगर वैक्सीन अब तक नहीं आई है तो फिर ऐसा नहीं कि ये कार्यक्रम थोड़ा डिले हो जाएगा?
अब देखिए, अब ये बात अभी केंद्र सरकार में भी लंबित है, जहां हमारे मुख्यमंत्री जी ने भी बात किया है केंद्र सरकार में, और हमारे जो इस वैक्सीनेशन को लेके एक समिति बनाया गया है, वित्त मंत्री उसके अध्यक्ष है और मेरे साथ उद्योग मंत्री सतीश महाना जी, एमएसएमई मंत्री आदरणीय सिद्धार्थनाथ सिंह जी, हम लोग सब इसी में हैं। और मुख्यमंत्री ने इसका संज्ञान लेते हुए एक लिखा भी है केंद्र सरकार को कि दोनों कंपनियों से वार्ता करके उचित रेट पर हमको समय के अंदर डिलीवरी करवाएं। ये बात हुई है और डॉक्टर हर्षवर्धन से भी हमारे वित्त मंत्री जी ने बात किया है।
तो उम्मीद की जाए कि एक तारीख से ये कार्यक्रम UTTAR PRADESH में शुरू।
प्रयास है कि हम लोग एक तारीख से शुरू करें।
संक्रमण इस बार तेज है और उसी से बचने के लिए इस बार बड़े कार्यक्रम भी चलाए जा रहे हैं। एक मई से बड़े पैमाने पर वैक्सीनेशन होना है। हालांकि धीमी तैयारियां दिख रही हैं, अब तक वैक्सीन नहीं पहुंची हुई है। कैमरामैन गिरीश के साथ अभिषेक पांडे, BHARat SAMACHar, लखनऊ।
देश में।